मैं स्वस्तिक सिक्षन संकूल में एक बार फिर से आप सब का हाट दे स्वागत करते हूँ आज हम कक्षा 4 कक्षा 4 में मारा चाप्टर है 7 चाप्टर नूमबर 7 कौन सा था हमारा आमपन होई छे उसका पार्ट नूमबर 3 सीखने वाले क्या सिखेंगे पार्ट नूमबर 7 का पार्ट नूमबर 3 ठीक है कक्षा 4 में तो कक्षा 4 में पार्ट नूमबर 7 जो था हमारा कौन सा था आमपन होई छे तो सबसे पहले हम क्या करेंगे हैडिंग करेंगे हैडिंग क्या दीगे पाटना आधारे कांसमा थी योग्य वाटके सोधीने चित्रनी साथे लखो जे तमने या पाट और तमे वाचो अतो येना आधारे या शब्दो आपेला चे ते तमारे सोधीने चित्रनी सामे लखानुचे सुखरानुचे चित्रनी सामे लखानुचे जितु सावथी पैला तमें सु करशो, सावथी पैला तमें चित्र जोऊ, आजी चित्र आपेला छे, तेज ऊऊ और ऊपढणा बदा वाक्या वाचे। विमकुमार ब्रश करें छे, विमकुमार बस चलावें छे, विमकुमार कपड़ा थी चांदो साप करें छे, विमकुमार पाड़ेला हातीने पाणी पिवडावें छे, विमकुमार कसरत करें छे आप सबसे पहले यह करोगे, जो चित्र दिये हैं वह देखोगे, उसके बाद मैं यह सारे शब्से एक बाल पड़ोगे, इस पहले चित्र देखिए, जो पहला चित्र देखिए जो पहले चीतर वह किस चीच कहdy? बीम कुमार क्या कर रहे हैं? चन्दा जो है उसको साफ कर रहे हैं क्या कर रहे हैं? चन्दे को साफ कर रहे हैं तब क्या लिख होगे? बीम कुमार कपडा थी चांदो साफ करे छे बीम कुमार सु करे छे? कपडा जे छे? येना थी चांदो साफ करे छे सारो आवे बीजू चित्र बीजे चित्र में चे पीम कुमार छे तेसू करे चे यह जू दूसरा चित्र दिया गया इसमें बीजू कुमार हाथी को क्या गर रहे है हाथी को पानी पिला रहे है क्या गर रहे है पानी पिला रहे तो क्या लिखोगे गुजराती में बिम कुमार पाड़ेला हाथे ने पाणी पिवड़ावे छे जो उपर कामस में शब्त दिये गए वह डूनके आपको यहाँ पे लिखने तो क्या आएगा बिम कुमार पाड़ेला हाथे ने पाणी पिवड़ावे छे तीजोग चीत्र सेंन मुआ पे लू झे जो थड़ चीत्र है वह किसका दियागे बस का और भीमकुमार काकर रहे? बस को चला रहे तो आप क्या लिखोंगे उपतर में तो उत्तर में आख भीमकुमार बस चलावे छे भीमकुमार सु करे छे? वीमकुमार बस चला रहे चे तब वीमकुमार जो है वह क्या कर रहे है वह बस चला रहे है क्या कर रहे है बस चला रहे है अब इसके बाद वाले चित्रों में जो वीमकुमार है वह क्या कर रहे है वह प्रश कर रहे है क्या कर रहे है ब्रश कर रहे है तब इसको घुजरती में केसे लिखोगी विमकुमार ब्रष करेचे विमकुमार सु करेचे ब्रष करेचे अब हादा पजिनु जे चित्र छे तेमाँ विमकुमार सु करता देखाएचे तो तमी सवच प्रतम आज चित्रह जो तो आज जे चित्रमा विमकुमार कसरत करेचे सु करेचे कसरत करेचे तो तमारे आविरेते सु करानूँछे काउंसमा थी योग्य बाक्य होए ते सोधी ने चित्रनी सामे लखवानूँछे आविरेते सु करेचे काउंसमा थी योग्य बाक्य होए ते सोधी ने चित्रनी सामे लखवानूँछे आवे थिना पचे आपने आगळ चुई सु करेचे गपा गीत पंचिकडा गीत नी खाली जग्या होने पूरी ने गव आजी पंचिकडा गीत छे ते तमारे जी खाली जग्या चे ते बर्वानी चे सुखा होनूँछे गीत गाता गाता बर्वानी चे तुब तमने आईए एक पर बाच्चे ने कई दोँछे गपा गीत पंचिकडा गेत नी खाली जग्या हो पूरी ने गव तमारे इए खाली जग्या पूर्वानी चे तो गयो तो अम्दा बाद सुखा होसे अम्दा बाद ने त्याथी खाली जग्या पूर्व लावे ने त्याथी लावे पूर्व एतो हतो काडो खाली जग्या कुत्रों ने थाई गयो मोटो खाली जग्या मूर्व कि अम्धे खाली जग्या पांचिकडा गईये बालूडा ने सेडी खजूर खाता जईये ये चूला उपर खाली जग्या उंदर डी खाली जग्या मिट्टू खाए कर-कर खाली जग्या जाली पचाडिये तो कुछडी रूप्या खाली जग्या थाई खनन कि अम्धे खाली जग्या पांचिकडा गईये बालूडा ने खाली जग्या गाता खाता जईये सेड़ी खजूर ए चूलामा खाली जग्या आमबो उग्यो ने आमबे आवया खाली जग्या बूरा बूरा खाली जग्या खाधा त्या तो वेणी खाली जग्या हस्या छूरा खड़ खड़ के अमें बालूडा खाली जग्या गई है पांची खड़ा ने खाली जग्या खाता जई है सेड़ी खजू तो तमारे एक वारा जे गीत आपेलू छे ते सुखरवानू छे गावानू छे एक वारो तमने फरी थिये या समझाई दूछ बूतु गयो तो अमदावद ने त्या थी लाव्यो बूट एतु हतो काड़ो कुत्रो ने थै ग्योयो मुट्टो उट के अमें बलूडा पांची कड़ा गई है ने सेड़ी खजूर खाता जई है एतु चूला उपर उंदरडी करकर मेठू खाए उंच्डी जाली पचाड़ी है तो रूप्या खनखन थाए के अमें बलूडा पांची कड़ा गई है ने सेड़ी खजू खाता जई है ए चूला मां उग्यो आमबो ने आमबे आव्या बोरा खड़़़ हस्या छोरा बोरा वेणी खाता त्या तो खड़़़़ हस्या छोरा के अमें बलूडा पांची कड़ा गई है ने सेड़ी खजू खाता जई है आवी रत्ते तमने एक गेत आपेलू छे ते तमारे गावानू छे आने खाली जी गया भरवानी छे आपको यापे क्या दिया गया है सबसे पले आप हैडिंग पड़िये साच्चू होए तेनू गपु बनावे गपु होए तेनू साच्चू बनावे नमुना प्रमाने लखो आपको क्या करना है यापे जो सबसे उसको गपु बनाना है और गपु हो उसको साच्च करके लिखना है नमुना उड़ता उड़ता बगलू ठाकी गया तो पोता नी जपाक पर सुई गयो गपु यानी खोटू उड़ता उड़ता बगलो थाकी गयो तो पोता ना माड़ा मा जई सुई गयो साचो एना पच्छी सुआ पेलो छे केडी ना पग नीचे हाथी दबाई गयो अपने गभी देखा है कि चीटी के पाउंके नीचे हाथी दबता है तो नहीं हाथी के पाउंके नीचे चीटी दब जागती है ठीके अब थर्ड थर्ड में क्या दिया गया है आकास माथी दुद पाक नो वर्सात वर्स्यो गप्पू आकास माथी पाणी नो वर्सात वर्स्यो साचो तो तमारा इयां सु गरवानू छे जे गपू छे जे गोटू छे तेने गपू बनावनू छे न गपू होए तेने साचु बनावनू छे सारू जो रांगे उसको जो साई है उसको गपू बनाना है और जो गपू है उसको सच बनाना है इक बार वापसे हम ये पढेंगे उड़ता उड़ता बगलो थै फाके गय तो पोता नीचे पाक पर सुई गयो उड़ता उड़ता बगलो थाके गय तो पोता ना माडामा जैस शुई गयो साचु, कीडी ना पग नीचे हाथी दबाई गई, साचु आकास माती दूद पाक नो वर्षाद वर्षु, गपो आकास माती पाणी नो वर्षाद वर्षु, साचु तो तमारे सु करानोंचे आजे होमबुक में अब आज के होमबुक में क्या करना है? चप्टर नमबर 7, चप्टर नमबर कौन सा दियागे? 7, उसका पार्ट नमबर 3 जो है, वह आपको स्वापू थी और नोट बुक दोनों में अच्छी हैंड रैटिंग से लिखना है, ठीक है? तो जे का इत्री, अस्तू